Tense का करेक्शन पार्ट 3। ये थोड़े से हमने वर्ब्स लिख रखे हैं और कुछ एडवर्ब्स लिख रखे हैं, इनके यूजेज आज हम सीखेंगे कि कब present indefinite tense और कब present continuous tense इस्तेमाल करते हैं। तो डियर कॉन्सेप्ट नंबर 1 पे आते हैं सबसे पहले हम। डियर अगर हम बात करें get, change, increase, grow, dear ये जनरली इनका इस्तेमाल हम कॉन्टिन्यूअस टेंस में ही करते हैं। सबसे पहली बात तो ये समझिए कि ये टेम्पररी एक्शन ही शो करते हैं या ग्रेजुअल इंक्रीज या डिक्रीज को बताते हैं। अब देखिए अगर बात करते हैं हम कि ग्रेजुअल इंक्रीज अगर हमें लिखना हो, ग्रेजुअल इंक्रीज, तो आप ये बात समझ जाएंगे कि ये एक्शन कंटिन्यूअस होगा तभी हम ग्रेजुअल इंक्रीज को बता पाएंगे। ये एक्शन कंटिन्यूअस होगा तभी हम बता पाएंगे कि उसमें ग्रेजुअल इंक्रीज हो रहा है। जैसे अगर आपको बोलना होता है कि पेशेंट की तबीयत ठीक हो रही है, तो ये ठीक हो रही है, it means वहां पे वो ग्रेजुअल इंक्रीज को बता रहा है, ग्रेजुअली वो धीरे धीरे रिकवर कर रहा है, तो हम उसका यूज हम कॉन्टिन्यूअस टेंस में ही करते हैं। दो पॉइंट यहाँ पे ध्यान देना है कि पहले तो हम जनरली इसका यूज हम present indefinite tense में नहीं करते हैं अनलेस अनटिल it shows. देखेंगे कि अगर इनसे जनरल सेंटेंसेज आपको मिल जाए, ठीक है, जनरल लाइक रिपीटेड सेंटेंसेज मिल जाए, रिपीटेड एक्शन नोट सेंटेंसेस, ठीक है, रिपीटेड एक्शन वाले अगर मिल जाते हैं then आप इसका इस्तेमाल करेंगे, अदरवाइज इनका बाय डिफॉल्ट यूज हम कॉन्टिन्यूअस टेंस में ही करते हैं, ठीक है। बाय डिफॉल्ट जो भी सेंटेंसेज हम बनाएंगे गेट से, चेंज से, इंक्रीज से। अब चेंज का हम कैसे present indefinite tense में आप कोई सेंटेंस सोचिए तो कुछ जनरल फैक्ट होंगे, चलिए इसमें ऐड कर देता हूं मैं कि कुछ जनरल फैक्ट्स अगर बताने होंगे तब तो इनका यूज हम indefinite में करेंगे, लेकिन इसके अलावा आप जो भी सेंटेंस सोचेंगे उनका यूज हम कॉन्टिन्यूअस में करेंगे, ठीक है। लाइक अगर लिख लिया जाए it is getting darker and darker, तो हमने इस्तेमाल किया गेट वर्ब का, ठीक है, getting darker and darker, but indefinite में भी इस्तेमाल हो सकता है। जनरली मैं बता रहा हूं कि जनरली सब काम कॉन्टिन्यूअस में करेंगे, बट अगर जनरल फैक्ट या रिपीटेड एक्शन मिल जाता है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आपको ये चीजें देखना होगा कि इधर फैक्ट बताया तो नहीं जा रहा है। जैसे अगर कहीं ये बोला जाए कि it gets dark at 5 PM, अगर आप ये सेंटेंस लिखते तो ये क्या बता रहा है? ये बता रहा है डियर आपका जनरल फैक्ट्स बता रहा है कि it gets dark at 5 PM। यहां पर मतलब जहां पे हम हैं, जो भी इंसान बोल रहा है, it gets dark at 5 PM पे 5 बजे शाम को क्या हो जाता है, अंधेरा हो जाता है। बट वेरी रेयरली इसका इस्तेमाल करते हैं, कभी भी आप यूज करेंगे तो सभी का यूज हम कॉन्टिन्यूअस टेंस में करते हैं। लाइक देख लीजिए, The condition, sentences के अगर आप मीनिंग पे समझेंगे तो ज्यादा अच्छा समझ में आएगा कि आपको सेंटेंस का मीनिंग देखना है कि सेंटेंस का मीनिंग क्या आ रहा है। अगर कोई लिखता है the condition of the patient improves, अब बताइए कि ये सेंटेंस सही होगा या गलत हो जाएगा। The condition of the patient improves, तो डियर ये जनरली गलत हो जाएगा क्योंकि ये क्या बताता है, ये टेम्पररी एक्शन है। टेम्पररी का मतलब कि वो ग्रेजुअल इंक्रीज कर रहा है, और जो है वो खत्म हो गया तो फिर आगे जाएगा, वो खत्म हो गया फिर वो आगे जाएगा। तो चीजें जब भी आप ग्रेजुअल इंक्रीज या डिक्रीज को बता रहे हैं या टेम्पररी एक्शन को बता रहे हैं, तो हम हमेशा पहले वाली जो लाइन में मैंने लिखा है उसका यूज हम कॉन्टिन्यूअस टेंस में ही करेंगे। कैसे सही होगा डियर, इसको देख लिया जाए। The condition of the patient is improving, like the condition of Bihar is improving. तो ऐसा नहीं कि इंप्रूव का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, बट वो जनरल फैक्ट होना चाहिए कि उस चीजें होती है। तो ये वर्ब्स मैंने छाट के आपके लिए निकाला है बिल्कुल, कि इनका यूज आप जब भी करोगे indefinite टेंस में करोगे, ठीक है। और एग्जांपल्स देख लिया जाए। The population of India increases और is increasing, क्या होना चाहिए? अब I hope कि आपको खुद समझ में आ जाएगा कि इंक्रीज का जब इस्तेमाल करेंगे, the population of India increases या is increasing, तो यहाँ पे सही हो जाएगा डियर आपका is increasing और ये वाला आपका गलत हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अब हमें देखना है कि now, nowadays, these days, at moment, currently etcetera, इन लोग का यूज हम करते कब है। देखिए अगर हम ग्रामर बुक की बात करें तो जो ग्रामर बुक हम लोग पढ़ते हैं जनरली इनका यूज हम कॉन्टिन्यूअस टेंस में करते लिख दिया जाता है, ठीक है। बट डियर सोचने वाली बात है कि अगर मैं एक एक करके बताते चलूं कि अगर मैं देखूं नाउ के बारे में, ठीक है, हिंदी मीनिंग तो आप लोगों को बहुत अच्छे से आता होगा, नाउ का मतलब अभी या समथिंग लाइक, ठीक है। तो नाउ का यूज हम करते तो हैं प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में, लेकिन मीनिंग के हिसाब से हम इसका यूजेज के हिसाब से हम इसको indefinite टेंस में भी कर सकते हैं। क्योंकि करेक्शन पढ़ाने का मेरा यही मकसद था कि हमें हर वर्ड का यूज पता चल जाए कि indefinite में करेंगे तो कब करेंगे और ना करेंगे तो कब ना करेंगे, ठीक है। तो नाउ के बारे में अगर देखा जाए तो नाउ हम जनरली ये बता सकते हैं कि जैसे अगर मैं लिख दूं सेंटेंसेज एक लिखा जाए, ठीक है, और फिर देखिए वो सही है या गलत है।
He is not loving her now. अब हमने now लगा दिया है, क्योंकि now का हम जब भी यूज करते हैं तो उसका मतलब कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है। तो क्या ये सेंटेंस सही होगा? अब वो आधी अधूरी वाली बात हो जाती है कि सर हम पढ़े तो हैं कि now का मतलब कॉन्टिन्यूअस टेंस होता है, लेकिन कभी ये देखिए कि स्थिति आपके सामने ये आ जाए कि स्टैटिव वर्ब, हमने पिछले वीडियो में देखा स्टैटिव वर्ब के बारे में, स्टैटिव वर्ब को हम आईएनजी के रूप में नहीं लिखते हैं। इन this case फिर तो ये गलत हो जाएगा, इन this case ये गलत हो जाएगा। अब इसको अगर हम सही करने की बात करें तो कैसे करेंगे? ही सॉरी नेगेटिव है तो हम इसको लिखेंगे he does not love her now. देखिए पॉइंट क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है, कि नाउ का यूज जबरदस्ती नहीं है कि आप उसी में कीजिए, मतलब प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में ही कीजिए, कर सकते हैं indefinite में डिपेंडिंग ऑन the situation, ठीक है। दूसरा एग्जांपल देख लीजिए, शुरू है एंड में आप रख सकते हैं नाउ को, ठीक है। चलिए आपको एंड में ही रखते हैं हम। He learns English now. क्या ये सेंटेंस सही होगा? He learns English now, वह अब अंग्रेजी पढ़ता है। तो डियर ये देखिए, अंग्रेजी पढ़ने का काम परमानेंटली नहीं हो रहा है, कुछ पीरियड के लिए होगा, that is temporary. और इंग्लिश सीखना, ठीक है, हो सकता है परमानेंट। अगर हम सोचे इसको ढंग से कि अंग्रेजी सीखना परमानेंट हो सकता है, कब? पढ़ाना परमानेंट होगा या पढ़ना भी परमानेंट होगा, सोचने वाली बात है। तो डियर जब हम पढ़ने की बात करते हैं, मतलब सीखने की बात कर रहे हैं कि अंग्रेजी सीखना, that is a temporary action, कुछ दिन के लिए सीख रहा होगा, लाइफ टाइम तो सीखने वाला नहीं है, ठीक है। So in this case now का इस्तेमाल फिर गलत हो जाएगा। अभी हमने देखा कि यहाँ पे now present indefinite में सही हो गया, लेकिन सेकंड वाले में present indefinite tense गलत हो गया। रीजन कि वहां पे स्टैटिव वर्ब था तब हमें नाउ के साथ indefinite लगाना पड़ा, लेकिन यहाँ पे ये तो स्टैटिव वर्ब नहीं है, सो ये गलत हो गया। और इसका सही फॉर्मेशन हम करेंगे he is, अब डॉगी वो भौंक रहा है, मैं क्या करूं इसका, अब मैं शूट कर रहा हूं तो शूट चालू रहता है, ठीक है। He is learning English now, ठीक है। यही बात हो सकती है आप present indefinite tense के साथ अगर नाउ का इस्तेमाल करेंगे तो ये बात ध्यान रखना कि अगर स्टैटिक वर्ब वगैरह आ जाए तब हम उसको indefinite में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। I hope कि इतना पॉइंट क्लियर हो गया होगा। फ्रेंड अब हम बात करते हैं नाउअडेज से। सबसे पहले नाउअडेज हम एक वर्ड देख लिया जाए, ठीक है, कि कुछ लोग नाउअडेज ऐसे भी कहीं कहीं आपको मिल जाता है, डॉगी भौंक रहा है, थोड़ा सा मुझे डिस्टर्बेंस हो रही है। नाउअडेज अगर ऐसे लिख रहे डियर तो ये गलत हो जाएगा। सबसे पहली बात कि नाउअडेज अलग अलग या हाइफन लगा करके आप मत लिखा कीजिए, किसी भी तरीके से सही नहीं होगा। अगर इसको सही करना है तो हमें करना पड़ेगा एक साथ बनाना पड़ेगा नाउअडेज, then ये जाकर के सही होगा। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है these days, जो हमने एक दूसरा फ्रेज लिखा है, ठीक है, these days या during this time, during this time, during this time. और देखिए ये जो ड्यूरिंग this time है ना, ये रेफर करता है like during month, year, decades, इसको रेफर करता है रादर देन डेज। ये डेज को रेफर नहीं करता कि एक दो दिन की बात हम कर रहे हैं, ठीक है, ये रेफर करता है एक मंथ के बारे में, एक ईयर के बारे में। सो इस बात का ध्यान रखना है कि नाउअडेज कभी भी आजकल के बारे में नहीं बात करता है। कि हम हिंदी में तो बोलते हैं कि सर नाउअडेज का मतलब आजकल होता है, लेकिन आजकल का मतलब ये दिन से संबंधित नहीं होता है, इसका मतलब होता है महीने से रिलेट करता है, ये ईयर से रिलेट करता है। ठीक है, जैसे अगर मैं एग्जांपल्स लूं, हाँ, अब इसकी बात आई कि यूज कहां करेंगे, तो ये इसके साथ either tense can be used, हम इसके साथ present indefinite tense कर दें, कोई दिक्कत नहीं है, डिपेंडिंग ऑन मीनिंग। ध्यान रखना है कि हमें मीनिंग देखना, हमें ये मैं यही करवा रहा हूं कि ये फिक्स ना कर ले कि कॉन्टिन्यूअस में होगा। डिपेंडिंग ऑन मीनिंग ये present indefinite हो सकता है और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस हो सकता है। ठीक है, चलिए अब देखेंगे सेंटेंस और उसमें देखेंगे कि indefinite सही होगा या कॉन्टिन्यूअस सही होगा या लर्न्स। देखा जाए अब she is learning या लर्न्स इंग्लिश नाउअडेज, कौन सा सही होना चाहिए। अब यहां पे देखने वाली बात है कि जब हम देख रहे हैं कि is learning सही होगा या लर्न सही होगा, तो आप देखिए कि किस तरीके का सेंटेंस ये बन रहा है और किस तरह का मीनिंग आपको कन्वे कर रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे बात करें तो is learning ज्यादा बेटर होगा रेदर देन कि सॉरी लर्न्स होना चाहिए यहाँ पे, ठीक है, लर्न्स के कि हम लर्न्स लिखें इससे बेहतर होगा, क्योंकि लर्न्स हमें परमानेंट एक्टिविटी को बताता है जो कि ड्यूरेशन में एक लंबे, जैसे कि महीने साल के बारे में बात कर रहे हो तो हो सकता है एक आध महीने के लिए, तो एक आध महीने को अगर हम कंसीडर कर रहे हैं तो उसका मतलब है कि हम उसको दिन में काउंट कर रहे हैं। ठीक है, she is learning या लर्न्स इंग्लिश नाउअडेज, सो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा और ये सही हो जाएगा। ठीक है, अब दूसरा देखिए, ओके नेक्स्ट देखता हूं मैं, nowadays he या लिखूं मैं nowadays the students Nowadays the students are not respecting or respect their teacher. अब बताइए इसमें कौन सही होना चाहिए। Nowadays the students are not respecting or respect their teacher. अब देखिए nowadays यहाँ पे ये बता रहा है कि एक जो एरा, आप एरा बोल सकते हैं कि या कुछ साल हो गए कि 10 साल पहले बहुत अच्छे से टीचर का रिस्पेक्ट किया करते थे, लेकिन अब जो चल रहा है it means 90s जो बोले जाते हैं कि 90s के बच्चे काफी अच्छे हुआ करते थे, वो ज्यादा रिस्पेक्टफुल हुआ करते थे, लेकिन आजकल के बच्चे कैसे होते हैं और रिस्पेक्ट नहीं करते या रिस्पेक्ट नहीं कर रहे। अब सोचने वाली बात है कि यहाँ दिन की बात नहीं हो रही है, एक बिल्कुल एरा चेंज हो गया है, ठीक है। आजकल मैं भी क्लास में यहाँ पे पढ़ाता हूँ, कुछ एकेडमिक वाले बच्चे ज्यादा शैतान होते हैं, उनको मतलब नहीं है गुड मॉर्निंग कहना, गुड इवनिंग कहना, आओ पढ़ो और निकलो। तो डियर यहाँ पे ये गलत हो जाएगा यहाँ से, और एक्चुअली यहाँ पे लिखना पड़ेगा ना do not, ठीक है, do not, ये था are not और उधर हो गया do not. Nowadays the students do not respect their teacher. तो हम नाउअडेज के साथ indefinite tense भी इस्तेमाल कर सकते हैं जब उसका मीनिंग चेंज होगा, ठीक है। मीनिंग क्या चेंज होगा कि अगर जैसे थोड़े से पीरियड के लिए बताया जाए तो आप लिख सकते हैं। जैसे अगर एग्जांपल्स और मैं लूं आपके लिए, नाउअडेज को पहले भी लगा सकते हैं एडवर्ब को। It is not raining और does not rain here, it is not raining or does not rain nowadays। अब जरा देखा जाए, और हेयर लगा दीजिए थोड़ा और अच्छा लगेगा। MPT गलत हो गया फिर, ओके लिखा जाए here nowadays। चलिए आप जरा समझिए इसको कि कौन सही होगा, it is not raining और does not rain here nowadays, क्या होना चाहिए। अब देखिए रेनिंग होने की बात एक दो दिन से भी रिलेट हम कर सकते हैं, ठीक है। It means जब 2-3 दिन से रिलेट कर सकते हैं तो फिर ये वाला गलत हो जाएगा। क्लियर है? It is not raining here nowadays, आजकल यहाँ पे बारिश नहीं हो रही है। हिंदी मीनिंग में बता रहा हूँ, बट हिंदी से नहीं जाना आपको, इसका मीनिंग टाइम से ही रिलेट करना कि किस तरह के टाइम को आप रिलेट कर रहे हो। अगर लॉन्गर पीरियड के लिए आप रिलेट कर रहे हो तो indefinite tense लगा सकते हो, अगर आप शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए लगा रहे हो या पीरियड के लिए लगा रहे हो तो कॉन्टिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं।
I hope dear कि now days, now को हम अच्छे से समझ लिए, तो these days भी उसी तरह से इस्तेमाल करते हैं कि डिपेंडिंग ऑन मीनिंग आप देखेंगे। एक हमें वर्ड छूट गया वो याद आ रहा हमें कि यहाँ पे आप यूज कर सकते हैं स्टिल, ठीक है। तो ये सारी चीज जनरली आप याद रखना कि जनरली तो हम कॉन्टिन्यूअस में करते हैं, but if the situation changes, अगर सिचुएशन चेंज होता है तब हम वहां पे इसका यूज कॉन्टिन्यूअस में भी करते हैं, ठीक है। फिक्स नहीं याद रखिए कि कॉन्टिन्यूअस में ही करेंगे, प्रेजेंट में नहीं करेंगे, प्रेजेंट में भी करेंगे और कॉन्टिन्यूअस में भी करेंगे, डिपेंडिंग ऑन the meaning, ठीक है। She is still living here और she still lives here. बताइए कौन सा सही होगा? सोचने वाली बात है कि she is still living here या she still lives here. अगर आप हिंदी मीनिंग के थ्रू चलेंगे तो शायद आपको नीचे वाला अच्छा लगेगा, ऊपर वाला गलत लगेगा डियर, बट यहाँ पे अगर हम मीनिंग कन्वे करना चाहें तो दोनों सही हो सकता है, ठीक है। हम लॉन्गर पीरियड की बात कर सकते हैं और शॉर्टर पीरियड की बात कर सकते हैं। She is still living here और she still lives here, वह अभी भी यहाँ रहती है और अभी भी यहाँ रह रही है, ठीक है। तो I hope कि ये चीजें क्लियर हो गई कि एट the moment अगर बोलना हो, करंटली बोलना हो। देखिए जरा उस सबसे एग्जांपल्स देख लेता हूं मैं। I am not teaching English these days, English these days. अब देखिए, अब ये सेंटेंस आप ये नहीं लिख सकते कि I don't teach, I don't teach यहां पे नहीं लिखा जा सकता है। समझने वाली बात है कि these days हमने लिखा है यहाँ पे कि आजकल मैं अंग्रेजी नहीं पढ़ा रहा हूं। It means मैं जनरली तो पढ़ाता हूं इंग्लिश, अगर हम do not से बना देते तो इसका मतलब होता है कि हम यहाँ पे इंग्लिश नहीं पढ़ाते, हमारे जनरल जो सब्जेक्ट्स पढ़ाने का वो तो इंग्लिश ही पढ़ाते हैं, लेकिन आजकल हम नहीं पढ़ा रहे। It means हम टेम्पररी एक्शन शो करना चाह रहे हैं कि आजकल हम नहीं पढ़ा रहे, ठीक है बात। तो now days हो, these days हो, अगर इस तरह की सिचुएशन बनती है तो आप कॉन्टिन्यूअस टेंस इस्तेमाल करें। जैसे लिखा मैं तो ये गलत हो जाएगा और ये सही हो जाएगा। देखिए, he is teaching science और sorry, he teaches science nowadays because the teacher of science या the science teacher और ये किसी पेपर में पूछा गया है, जरा इसको देखिएगा अच्छे से। He is teaching science nowadays because the science teacher has been absented himself for some days. अब देखा जाए, बहुत अच्छा सेंटेंस है, इसको समझने के लिए आप देखें अच्छे से कि he teaches और he is teaching science nowadays because the science teacher has been absented himself from some days, for some days, sorry. वह आजकल साइंस पढ़ा रहा है क्योंकि साइंस का टीचर कुछ दिनों से अनुपस्थित है। अब ये बताइए कि कुछ दिनों से अनुपस्थित है, it mean shorter duration की हम बात कर रहे हैं, तो जब भी शॉर्टर ड्यूरेशन होगा हम उसके लिए क्या इस्तेमाल करेंगे, present continuous tense. क्योंकि वो टेम्परली साइंस पढ़ा रहा है और साइंस पढ़ाता नहीं है। अगर आप ये लिखते हैं टीचर्स साइंस, it means वो उसका हैबिट है, उसका रूटीन है, वही सब्जेक्ट उसका पढ़ाने का है। लेकिन यहाँ पे वो साइंस पढ़ा तो रहा है बट ये उसका रियल सब्जेक्ट नहीं है जो वो पढ़ाता है, अपना सब्जेक्ट नहीं है जो उसको पढ़ाता है। तो ये तो जो कॉन्सेप्ट थे, नंबर 1 की इसका यूज हम कॉन्टिन्यूअस में करते हैं और दूसरा जो कि कॉन्टिन्यूअस में करते हैं और indefinite में भी करते हैं, डिपेंडिंग ऑन the situation. दोनों में मैंने बताया, डिपेंडिंग ऑन the situation आप जहां भी यूज करना चाहें करिए, फिक्स्ड मत बनाइए कि उसको indefinite में ही करना है या कॉन्टिन्यूअस में करना है। I hope चीजें समझ में आई होगी, तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रही। और नोटिफिकेशन के लिए आपको क्या करना है, बेल आइकन प्रेस जरूर करना है। चलिए मिलेंगे हम एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।